हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं रतन पावर लिमिटेड से रिलेटेड। सात रुपए का एक पेनी स्टॉक्स मैं इसे कहूँगा, ठीक है, और PENNY STOCK भी नहीं कहेंगे, ठीक है, क्योंकि कंपनी की अगर मार्केट कैप की बात करें तो अड़तीस सौ निन्यानवे मतलब three thousand eight double nine crore rupees का मार्केट कैप है, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसे PENNY STOCK तो नहीं कहेंगे, स्मॉल कैप कंपनी कहेंगे, बट क्या इस शेयर को लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, उन सभी चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। बस चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक COMMENT SHARE जरूर करिएगा। यहाँ पर और वीडियोस बनाई जाती है, जाके एक बार देखिए, चीज़ें अपने आप आपको समझ में आ जाएगी किस तरीके से हम यहाँ पर चीज़ें बनाते हैं और वो भागती हुई नजर आती है, ठीक है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है अगर वो जानना है तो आप हमें यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven नंबरों को सेव कर लीजिए। और एक कोर्स डिजाइन कर रखा है जहाँ पर basics to advance technical research fundamental, जो मुझे लगता है कि जो स्टॉक मार्केट में जिसने कदम रखा है उसे सीखना बहुत जरूरी है, ठीक है। और आंखें बंद करके पैसे लगाने की जगह बीस हजार रुपये दे के, ठीक है, बीस हजार रुपये का कोर्स है उसे दे के यहाँ पर लाइफ टाइम के लिए एक चीज सीखना, याद रखिए अपने हाथ का हुनर सीखना वो बहुत जरूरी है, तो आप वो कर सकते हैं। काफी सारी चीजें हैं इसमें, ठीक है। आप जब मैं उससे बातें करेंगे तब मैं यहाँ पर आपको बताता हुआ नजर आऊंगा। इसके अलावा WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ दे के WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहाँ पर मैं अच्छी अच्छी चीजें आपके लिए डालता रहता हूँ। और किसी को हमारे साथ काम करना है, ठीक है, पैसे बनाने हैं अच्छे खासे, तो इन नंबरों पे कॉन्टेक्ट करें, ठीक है, और साथ में मिलके काम करें। पोर्टफोलियो साइज थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, ओके, और साथ में काम करिए तो हम यहाँ पर काम करते हुए नजर आएंगे। पोर्टफोलियो साइज मेरा तीन लाख तो मिनिमम होना ही चाहिए। तो हम बात करें Rattanindia Power Ltd से रिलेटेड, ठीक है, कुछ कॉन्स भी नजर आएंगे, कुछ प्रॉस भी नजर आएंगे। उसके साथ में मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। Rattanindia Power Ltd की बात करें, India's largest private power generation company है, ठीक है, जिसकी अगर कैपेसिटी की बात करें बाईस सत्ताईस सौ मेगावाट की यहाँ पर थर्मल प्लांट है एट अमरावती एंड नासिक में भी अच्छा खासा यहाँ पर इनका एक प्लांट यहाँ पर नजर आता है। कंपनी की हिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कंपनी किस तरीके से यहाँ पर काम कर रही है, क्या यहाँ पर कंपनी की हिस्ट्री है। पावर प्लांट यहाँ पर है, ओके, यहाँ पर दे रखा है क्या क्या यहाँ पर इनकी कैपेसिटी है, सब चीज। इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे company has sold eight one five seven million unit of electricity of Maharashtra to Maharashtra electricity regulator commission, okay, यहाँ पर ये, यहाँ पर मतलब जो भी जनरेट करते हैं पावर वो सेंड करते हुए नजर आते हैं। ये सब चीज यहाँ पर इनके बारे में दे रखी है। इसके अलावा हम यहाँ पर एक बार इनकी वेबसाइट पे चलते हैं तो आपको पता चलेगा ये रतन रतन इंडिया इंटरप्राइजेस की ही एक कंपनी यहाँ पर नजर आती है जो कि पूरा पावर से रिलेटेड जो काम है ना वो करती हुई नजर आती है। इसके अलावा जो रतन इंडिया की बात करें तो रतन इंडिया यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर बाइक से रिलेटेड, ठीक है, ड्रोन से रिलेटेड अलग अलग चीज़ों में यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। तो यहाँ पर ये दे रखा है। हम थोड़ा सा और यहाँ पर ना जाके हम यहाँ पर जाएंगे इनके फंडामेंटल्स पे, ठीक है, फिर उसके बाद टेक्निकल पे चलेंगे और देखेंगे एग्जैक्टली क्या दिखाई देता है, ठीक है। स्मॉल कैप कंपनी है पहली बात, और जब स्मॉल कैप की बात कर दूं तो इस चीज को याद रखिएगा, जब शेयर गिरता है तो ऐसा गिरता है, और जब शेयर भागना शुरू करेगा तो शायद आपको एक MULTIBAGGER रिटर्न भी यहाँ पर मिलते हुए नजर आ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बुक वैल्यू नेगेटिव है, इस चीज को याद रखिएगा, नेगेटिव चीज है। आर ओ सी आर ओ ई दिखा नहीं रखा है, मतलब नेगेटिव है। डेट यहाँ पर अगर हम बात करें डेट की तो कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा डेट भी नजर आता है, ठीक है, आगे बात कर लेंगे इससे रिलेटेड। प्लेजिंग कोई है नहीं, और सात रुपये पचास पैसे का अभी इसने फिफ्टी टू वीक हाई यहाँ पर लगाया है, तो नेगेटिव पॉइंट्स यहाँ पर काफ़ी सारे मुझे यहाँ पर नजर आते हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप देख सकते हैं, ऊपर से केवल गिरता हुआ नजर आता है। इसके अलावा यहाँ पर आप बात करोगे ईयरली बेसिस पे तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो तो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, काबिलियत तारीफ यहाँ पर रेवेन्यू है। As well as operating profit भी देखिए, ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी का अच्छा खासा नजर आता हुआ दिखाई देता है, कंपनी अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट कर रही है। मार्जिन की बात करें तो मार्जिन ठीक ठाक नजर आते हैं, ठीक है, बट अदर इनकम भी कंपनी की है। बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कंपनी जितना कमा रही है ना उससे ज़्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट पे कर रही है, ठीक है, मतलब कंपनी के ऊपर अच्छा खासी बोरोइंग है, जिसकी वजह से आप देखोगे तो कंपनी के जो नंबर्स है ना वो नेगेटिव आते हैं। और मेरा एक रूल है, जब तक नंबर अच्छे ना हो, ठीक है, मैं उस कंपनी में पैसा लगाना सही नहीं समझता, ठीक है। तो नंबर्स कंपनी शो करेगी, यहाँ तक नंबर ठीक है, बट यहाँ पर आके ना कंपनी यहाँ पर नंबर शो नहीं कर रही है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं नेगेटिव चीज़ है। बट स्टिल काफ़ी लोगों के कमेंट थे तो मैंने सोचा कि एक बार वीडियो बनानी चाहिए। चार्ट थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है, ठीक है, नंबर्स नेगेटिव है बट चार्ट इंटरेस्टिंग लग रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ कि वीडियो बनाया जाए। इसके अलावा देखोगे कंपनी का परफॉर्मेंस, कंपनी का परफॉर्मेंस माइंड ब्लोइंग यहाँ पर रेवेन्यू साइड पर आए, ठीक है, एक्सपेंसेस भी कंपनी के साथ साथ बढ़ते हुए नजर आए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे ईयरली बेसिस पे तो कंपनी का बट वही है अगेन कंपनी का जो इंटरेस्ट है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर कंपनी नेगेटिव परफॉर्मेंस करती हुई नजर आ रही है ज़्यादा, ओके। और हम बात करें यहाँ पर और भी चीज़ों की तो देखिए रेवेन्यू रिजर्व्स, जो कंपनी के रिजर्व्स पॉजिटिव थे वो यहाँ पर पॉजिटिव से नेगेटिव होते हुए नजर आए और नेगेटिव में भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये एक नेगेटिव बात है। इसके अलावा कंपनी की जो बोरोइंग है वो भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो ये चीज़ें हैं दो चीज़, ठीक है, जो कि मुझे यहाँ पर नज़र अच्छी नहीं आती, ठीक है। और जब यहाँ पर ये चीज़ें अच्छी नज़र नहीं आ रही तो कंपनी के ऊपर बोरोइंग की बात करें तो बहुत ज़्यादा बोरोइंग यहाँ पर दिखाई देती है। वर्किंग प्रोग्रेस में कंपनी ने 1100 करोड़ रुपए खर्च कर रखे हैं, ठीक है, कंपनी के हमेशा अच्छे खासे पैसे खर्च करते रहती है, बट स्टिल यहाँ पर मात खा जाती है। इसकी वजह से आप देख रहे हो कि नंबर कंपनी के अच्छे नहीं आ रहे हैं। कैश की बात करें, कैश ठीक ठाक यहाँ पर नजर आता है छोटी सी कंपनी के लिए और पॉजिटिव कैश फ्लो है, ये अच्छी बात है कंपनी की। और यहाँ पर हम देखें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी खासी है। एफ आईज डी आईज का यहाँ पर ना के बराबर ही इंटरेस्ट है, डी आईज का थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है भी फिर भी, बट वो भी यहाँ पर घटते हुए नजर आ रहे हैं, सोलह से सात परसेंट पे आ गए हैं। और यहाँ पर आप देखोगे पब्लिक की 48% की होल्डिंग है, उसमें भी दो होल्डिंग यहाँ पर नजर आती है इन पर्टिकुलर कंपनीज की, ठीक है। इन्होंने अच्छे खासे शेयर यहाँ पर लगा ले रखे हैं। इसके अलावा चौदह सितंबर को, फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को इसी महीने यहाँ पर अच्छे खासे शेयर छः रुपये के भाव पे बेचे गए हैं। इस चीज़ को भी हमें नहीं भूलना है। जो फंसे होंगे वो यहाँ पर शायद निकलने की कोशिश कर रहे होंगे। ओके, यहाँ पर मार्च 2022 में कोई खरीद रहा है, कोई बेच रहा है, वो हम पर हमेशा चलता रहता है। तो जब यहाँ पर सब चीज़ नेगेटिव है तो मैं इसके रिलेटेड वीडियो क्यों बना रहा हूँ, वो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा। तो जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि इसके नंबर अच्छे नहीं लग रहे, बट अगर मैं चार्ट पे चलता हूँ तो चार्ट मुझे यहाँ पर काफ़ी यहाँ पर पसंद आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो उस कभी-कभी क्या होता है, फंडामेंटल ठीक नहीं होते तो यहाँ पर टेक्निकल अच्छे होते हैं, कभी टेक्निकल अच्छे नहीं होते, फंडामेंटल अच्छे होते हैं, तो हमें कॉन्ट्राडिक्ट कॉल भी कभी-कभी यहाँ पर लेनी चाहिए, ठीक है। बट उसके लिए याद रखिए, मैं यहाँ पर बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, ओके, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करना है, चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, इन नंबरों को नोट कर लीजिएगा, कोर्स डिटेल्स और ये सब चीज़ यहाँ पर आप देखिएगा तो आपको पता चलेगी, ठीक है। काम करना है तो इन नंबरों पर घंटी बजा दीजिएगा। अच्छा खासा कंपनी ने परफॉर्म किया है, लगभग लगभग डबल ही मैं मानूंगा कि यह कंपनी लगभग 70-80% के रिटर्न यहाँ पर दे चुकी है। और नीचे से बात करें तो अच्छा खासा रिटर्न दे चुकी है और अच्छी खासी यहाँ पर गिरावट भी हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो, क्या देख पा रहे हो कि कंपनी यहाँ पर अच्छे खासे, अगर स्टेजेस की बात करूँ तो स्टेज 2 में ये कंपनी नजर आती है। पोल एंड फ्लैग पैटर्न भी यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, बट स्टिल फंडामेंटल सपोर्ट नहीं कर रहा, तो मैं तो यहाँ पर इन्वेस्टेड नहीं हूँ और ना ही मैं यहाँ पर इस शेयर को लेने वाला हूँ, चाहे ये यहाँ से सात रुपये से सत्तर रुपये पहुँच जाए, मुझे यहाँ पर फर्क नहीं पड़ता। जब तक मेरे कुछ रूल्स है वो रूल्स यहाँ पर अप्लाई नहीं होते तो मैं यहाँ पर नहीं जाता। बट स्टिल बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड होते हैं, बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते भी है, तो इसलिए मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ। पोल एंड फ्लैग यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। उसके हिसाब से अगर ये शेयर यहाँ पर ब्रेकआउट देता है इस पर्टिकुलर लेवल से, ठीक है, अगर ये यहाँ पर साढ़े सात रुपये के ऊपर बैठ जाता है, ठीक है, यहाँ पर, तो ये शेयर अच्छी खासी मूवमेंट दिखा सकता है। और उस केसेस में एक छोटा सा कुछ पैसों का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाइएगा, ठीक है, दस पैसे बीस पैसे का, और फिर उसके बाद इसे राइट कर सकते हैं यहाँ पर आठ रुपये पिचासी पैसे और नौ रुपये पिछहत्तर पैसे। और नौ रुपये पिछहत्तर पैसे का अगर ये लेवल निकालता है तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि ये जो शेयर है, ठीक है, ये जो शेयर है तेरह रुपये तक यहाँ पर आपके रिटर्न दिखा रहा है मुझे, ठीक है, कि तेरह रुपये, और अगर तेरह रुपये कंपनी के फंडामेंटल सुधर जाते हैं और तेरह रुपये का लेवल निकालता है तो मैं इसी चार्ट को ठीक है, इसी चार्ट को मैं थोड़ा सा बीएसई की साइड पे लाऊँगा और एक बार चेक करूँगा तो आपको पता चलेगा कि मंथली चार्ट पैटर्न जो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर जो दिखाई दे रहा था लगभग लगभग ये शेयर चौंतीस रुपए के आसपास था 2009 में, ठीक है। तो 2009 का यहाँ पर चार्ट आ नहीं रहा है, बट अगर हम देखें उस केसेस में तो ये फिर यहाँ पर थर्टी फोर रुपीज़ तक भी जा सकता है, जो कि अगर हम बात करें लगभग लगभग फाइव टाइम्स यहाँ पर आपके पैसे बनते हुए नजर आते हैं, ठीक है। तो कुछ चीज़ें अच्छी है, टेक्निकल अच्छे नजर आ रहे हैं, तो इस बेसिस पर यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज मैं इस शेयर को यहाँ पर चुनता नहीं, और शायद किसी के पास ये शेयर होगा जो कमेंट कर रहे हैं शायद उनके पास ये शेयर हो सकता है। वॉल्यूम यहाँ पर अच्छे खासे हैं, बट स्टिल ट्रैप होने के चांसेस भी उतने ज़्यादा ही है, ठीक है। अगर यहाँ पर आपने लिया तो शायद आने वाले टाइम में दो रुपये भी हो सकता है और सात रुपये वाला यहाँ पर चौंतीस रुपये पैंतीस रुपये भी हो सकता है। तो दोनों तरफ के यहाँ पर अप्स खुली हुई है, या तो यहाँ से ऊपर या फिर यहाँ से नीचे, बट स्टिल ऊपर जाने की अपसाइड ज़्यादा है, तो, तो यहाँ पर आप अगर नीचे आता है तो एक छोटा सा लॉस लेके निकल सकते हो। बाकी अगर नीचे जाता है, ठीक है, तो नीचे जा ही रहा है, फिर तो उसमें कोई बात नहीं है, बट ऊपर जा रहा है तो आप ऊपर को किस तरीके से काम कर सकते हो वो मैंने आपको बता दिया। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इस तरीके के वीडियोस आपके सामने यहाँ पर पेश करता रहूँ, ओके, और आपको यहाँ पर मैं मदद करता रहूँ। आपको अगर साथ में काम करना चाहते हैं तो इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, कोर्स कर सकते हैं, WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, और साथ में अगर काम करना है और इन नंबरों पे घंटी यहाँ पर कॉल करिए, हमारी प्रीमियम सर्विस है जो मैं प्रोवाइड करता हुआ नजर आता हूँ, जिसके बारे में मैं यहाँ पर बात नहीं करता हूँ, ठीक है, बट उसका परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन है। तो इन नंबरों पे कॉन्टैक्ट, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you so much, God bless.